10 दिन से ज्यादा हो गए हैं और देश के बड़े दिग्गज इस समय भी जंतर मंतर पर अपना खूंटा गाड़ के खड़े हैं। उनका ये कहना है कि जब तक बृजभूषण शरण के खिलाफ कार्रवाई नहीं होती, वो जेल की सलाखों के पीछे नहीं जाते, तब तक इसी तरीके से धरना प्रदर्शन किया जाएगा। जिस तरीके से धरना प्रदर्शन किया जा रहा था उसमें कल रात को एक बड़ा हादसा हुआ। हादसा ये हुआ कि ये जो आपको पीछे नजर आ रहा है ये सारे भीगे हुए गद्दे हैं, क्योंकि देश की राजधानी दिल्ली के अंदर पिछले 2 दिनों से लगातार बारिश हो रही थी, तो जिन गद्दों के ऊपर ये रेसलर्स सो रहे थे, बैठ रहे थे, वो सब भीग चुके थे और इन पर सोना मुमकिन नहीं था। यही कारण है कि सोमनाथ भारती ने ये कहा कि वो अपनी तरफ से ये जो हमारे रेसलर्स हैं इनके लिए गद्दे और तखत भिजवाएंगे ताकि ये रात को सो सकें, क्योंकि 24 घंटे पूरे दिन सुबह से लेकर रात तक यहीं पर जंतर मंतर पे खाना बनाया जाता है और रेसलर्स यहीं रहते हैं। जब ये बात हुई तो रात को लगभग 11 बजे के आसपास कई सारे नए गद्दे और कई सारी खाट जो हैं वो यहाँ पर लेके आया गया ताकि रेसलर्स जो हैं उन पे सो सके। और ये जो भीगा हुआ आपको सब नजर आ रहा है, यहाँ पे जितने भी गद्दे थे वो सब भयंकर तरीके से भीग चुके थे। लेकिन रात को रेसलर्स और दिल्ली पुलिस के बीच के अंदर कहा सुनी हुई। यही कारण है कि अब इस पूरे इलाके के अंदर आपको दूर दूर तक सिर्फ बैरिकेड्स नजर आएंगे। पुलिस ने इस पूरे इलाके को, जो जंतर मंतर है, इस पे बैरिकेड लगा दिए हैं और पुलिसकर्मी भी अब आपको नजर आएंगे कि कितनी भारी तादाद में यहाँ पर मौजूद हैं। किसी को भी जंतर मंतर पर इस इलाके में आने की इस समय अनुमति नहीं दी जा रही है और उसका कारण यही है कि रेसलर्स एक तरफ जो है, विनेश फोगाट का ये कहना है कि महिला पुलिस कांस्टेबल मौजूद नहीं थी जब ये हड़प हो रही थी और जो पुलिसकर्मी हैं उन्होंने बहुत बदतमीजी करी रेसलर्स के साथ और बात सिर्फ इतनी थी कि ये जो गद्दे हैं जो भीग चुके हैं बारिश की वजह से, इन पे सोना बैठना मुमकिन नहीं है, तो जो गद्दे लाए गए थे चाहे किसी भी पॉलिटिकल पार्टी द्वारा लाए गए हों, रेसलर्स का कहना है कि उनको आने की अनुमति देनी चाहिए थी।